Hi everyone, welcome back to A A online solution. कैसे तो मैं हूं ashfaque और आज आपके लाया हूं गोधूली हिंदी का इंपॉर्टेंट Objective questions और ये है लेसन फर्स्ट जिसको आप बोलते हैं shram vibhajan jati prath, ठीक है ना। shram vibhajan jati prath का पहला लेसन है। इसमें जितना सारा Objective सवाल मैं आपके लिए यहाँ पे हाजिर करता हूँ। आप अगर पहली बार चैनल पे आ रहे हो तो सब्सक्राइब कर लेना, घंटा का बटन दबाना और ऑल पर प्रेस करना ताकि मेरी हर वीडियो का नोटिफिकेशन आपके पास सबसे पहले पहुंचेगा और आप सबसे पहला व्यूअर होगे जो मेरी वीडियो देख पाओगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आपका टाइम मैं जरा भी किल नहीं करूंगा, फटाफट बताऊंगा और आप भी मेरे सवाल का जवाब बताते जाओगे। ओके, सबसे पहला सवाल है यहाँ पे कि shram vibhajan aur jati prath के लेखक कौन है, है ना। बहुत अच्छा सवाल है कि shram vibhajan aur jati prath के लेखक कौन है। देखिए डॉक्टर राम मनोहर लोहिया, बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर, महात्मा गांधी या डॉक्टर संपूर्णानंद। तो shram vibhajan jati prath के जो लेखक है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर। कौन है लेखक, कौन है? बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर, यानी कि इसका बी जो होगा बिल्कुल सही आंसर होगा। आगे सवाल बोलता है लेखक की दृष्टि में विडंबना की बात है, लेखक दृष्टि में विडंबना की क्या बात है। ओके, तो लेखक की दृष्टि में विडंबना की ये बात है कि जातिवादी की पोषकों की कमी नहीं है, है ना। जातिवादी वादी की पोषकों की कमी नहीं है, मतलब हर मतलब जातिवाद बहुत ज़्यादा होता है, इसकी पोषकों की कमी नहीं होती है, ठीक है ना, ऑप्शन ए। चलिए आगे देखिए सवाल यहाँ पड़ता है, बोलता क्या है, लेखक बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण किसे मानता है, ठीक है ना। लेखक बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारण किसे मानते हैं? अशिक्षा को, जनसंख्या को, जाति प्रथा को या उद्योगों को। बहुत अच्छा सवाल है कि लेखक बेरोजगारी का प्रमुख और प्रत्यक्ष कारक किसको मानते हैं, तो आ, जाति प्रथा को। जाति प्रथा ही जो है जो बेरोजगारी का प्रमुख कारण मानते हैं, ठीक है ना। आ, लेखक मतलब भीमराव अंबेडकर। आगे चौथा सवाल है, डॉक्टर अंबेडकर के माता का नाम क्या था। बहुत अच्छा सवाल है, डॉक्टर अंबेडकर के माता का नाम क्या था। देखिए रानीबाई, शीलाबाई और यहाँ पे क्या बोलते हैं और है यहाँ पे <clears throat> Kuntibai और भीमबाई, ठीक है ना। तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के माता का नाम क्या हो जाएगा? भीमाबाई, इसको भीमाबाई पढ़ते हैं, ठीक है ना, भीमाबाई। डॉक्टर अंबेडकर के माता का नाम क्या हो गया? भीमाबाई। आगे देखिए सवाल यहाँ पे है कि लेखक को इस युग में कहाँ पर विडंबना दिखाई दिया। लेखक को इस युग में, इस जहां में, इस दुनिया में जो है कहाँ पर विडंबना दिखाई दिया? जातिवाद में या नारीवाद में या ना हाँ या निर्विवाद में या परिवाद में, है ना। तो ये तो बहुत बहुत ही आसान सा सवाल, बहुत इजी सवाल है यहाँ पे। तो क्या हो जाएगा इसका आंसर हो जाएगा जातिवाद में। जातिवाद में तो विडंबना दिखाई दिया ना, लेखक को इस युग में विडंबना कहाँ पे दिखाई दिया? जातिवाद में, ठीक है ना। तो हमारा आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, ठीक है ना। चलिए आगे देखिए सवाल पढ़ते हैं। डॉक्टर अंबेडकर ने पीएचडी की उपाधि धारण की थी, है ना। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने पीएचडी की उपाधि जो धारण की थी वो कब धारण की थी ये आपको बताना है, ठीक है ना। 1920 में या तो फिर 1918 में, 1916 में या 1914 में, ठीक है ना। ये आपको बताना है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने जो पी डब्ल्यू क्या है, पीएचडी, पीएचडी की जो उपाधि धारण की वो कब उपाधि धारण की थी, ठीक है ना।
बहुत अच्छा सवाल आपके साथ यहाँ पे सामने यहाँ पे है, तो इसका आंसर हो जाएगा 1916, ऑप्शन नंबर सी। ओके, सातवां सवाल देखिए, सभ्य समाज की आवश्यकता क्या है? सभ्य एक अच्छा समाज, एक अच्छा समाज मतलब सभ्य मतलब एक अच्छी अच्छा समाज है, उसकी क्या आवश्यकता है? तो देखिए ऑप्शन देखिए, जाति प्रथा या shram vibhajan या अनुपम या दूध पानी। तो सभ्य समाज के लिए shram vibhajan भी जरूरी है, है ना, ठीक है। shram vibhajan मतलब काम का बंटवारा होना जरूरी है। एक अच्छा समाज में काम का बंटवारा भी होना जरूरी है कि ये जितना जिसको जितना सलाहियत है वही काम करेगा, है ना। जिसको ज़्यादा ताकत है तो ज़्यादा ताकत वाला काम करेगा, भारी काम करेगा। जो कमज़ोर आदमी है तो कमज़ोर मतलब हल्का हल्का काम करेगा, ठीक है ना। ये है ऑप्शन बी। आगे आठवां सवाल है कि shram vibhajan aur jati prath क्या है? बताइए, क्या ये कहानी है, निबंध है, भाषण है, साक्षात्कार है? पता है क्या है ये? है निबंध। ओके, ऑप्शन सी इसका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा, यानी कि करम shram vibhajan aur jati prath क्या है? निबंध है। चलिए आगे देखते सवाल बोलता है क्या, अंबेडकर का जन्म जो है किस परिवार में हुआ था? ब्राह्मण में, क्षत्रिय में, दलित में या कास कायस्थ में? तो आपको पता है कि अंबेडकर साहब का जो जन्म हुआ था वो दलित परिवार में होता। किस परिवार में हुआ था? दलित परिवार में अंबेडकर साहब का जन्म हुआ था। ओके, दसवां सवाल देखिए, जाति पांति तोड़क मंडल भाषण लाहौर में हुआ था और कब हुआ था? आप लोग जाएंगे नहीं छोड़ करके, लास्ट में एक होमवर्क दूंगा और आपको उस होमवर्क का आंसर देना है, तब मुझे पता चलेगा कि आपको बिल्कुल ये सभी सवाल आपको याद है, ठीक है ना। तो जाति पांति तोड़क मंडल भाषण लाहौर में हुआ था। आपको बता दूं 1936 में जाति पांति तोड़क मंडल जो है लाहौर में हुआ था, ठीक है ना, 1936 में हुआ था। ऑप्शन हमारा सी राइट आंसर होगा। चलिए आगे देखिए सवाल क्या बोलता है, प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने के बाद अंबेडकर उच्चतर शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहाँ चले गए थे? बहुत अच्छा सवाल है कि जब प्राथमिक शिक्षा हासिल कर लिया था भीमराव अंबेडकर तो फिर हाई लेवल की शिक्षा प्राप्त करने के लिए कहाँ चले गए थे? देखिए इटली में गए थे या दक्षिण अफ्रीका में गए थे या न्यूयॉर्क में गए थे या दक्षिण दक्षिणी कोरिया में गए थे। ओके, कहाँ गए थे? तो आपको पता होना चाहिए न्यूयॉर्क में गए थे, ठीक है। न्यूयॉर्क और लंदन ये दो जगह गए थे, ठीक है ना। तो न्यूयॉर्क आप याद रखेंगे चलेगा, ठीक है। तो ये ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा? सी बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। चलिए तो आगे हम सवाल देख लेते हैं बिना टाइम गुजार वेस्ट किए हुए। बोलते क्या है कि आधुनिक सभ्य समाज shram vibhajan को आवश्यकता क्यों मानती है? आधुनिक सभ्य समाज जो है ना वो shram vibhajan को क्या बोलते हैं, आवश्यकता मानती है, क्यों मानती है बताइए। देखिए बोलता है क्या, कार्य कुशलता के लिए या भाईचारे के लिए या रूढ़िवादी के लिए या इनमें से कोई नहीं। तो अभी आपने पढ़ा सभ्य समाज के बारे में कि सभ्य समाज को क्या जरूरी है। सभ्य समाज एक सभ्य समाज होता है तो उसके लिए shram vibhajan होना जरूरी है। कार्य कुशलता, इसी को तो बोलते हैं कार्य कुशलता, मतलब जिस आदमी के पास जितना कार्य करने की क्षमता होगा ना उतने ही वो काम करेगा, वही एक अच्छा समाज कहलाता है, ठीक है ना। जैसे मेरा काम है, जैसे मैं जो है धान नहीं काट पाऊंगा तो मैं धान काटने का काम नहीं करूंगा, ठीक है ना। मैं हल्का सा काम करना जान दूँ, मेरा मतलब कमजोर आदमी मतलब ईजी काम करेगा, एकदम ताकतवर पहलवान आदमी है तो भारी भारी काम करेगा, कहने का मतलब ये हो रहा है, ठीक है ना। तेरह सवाल है, shram vibhajan aur jati prath पाठ बाबा साहेब के किस भाषण का संपादित अंश है, यानी कि बाबा साहेब के जो लिखी हुई shram vibhajan जाति प्रथा जो निबंध है वो किस किताब से ली गई। देखिए यहाँ पे the caste in India their mechanism and annihilation of caste, genesis genetics and development and who is Shudras, ये चारों किताबें जो हैं भीमराव अंबेडकर साहब की है। लेकिन ये ऑप्शन नंबर सी यानी कि एनिहिलेशन ऑफ कास्ट से जो है ये निबंध उठा करके आपकी किताब में छापा गया है। तो किस किताब से लिया गया, किस किताब से संपादित का अंश है, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट। चौदह नंबर सवाल देखें जी, अंबेडकर के चिंतन व रचनात्मक के प्रेरक व्यक्ति कौन थे, यानी कि बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जो थे ना, उनके चिंतक, चिंतन और रचनात्मक के प्रेरक व्यक्ति, उनके मोटिवेशनल को, उनके मोटिवेटर, मोटिवेटर जिसको बोलते हैं, जिससे भीमराव साहेब अंबेडकर जो मोटिवेट होते थे, बुद्ध, कबीर, ज्योतिबा फुले, तो ये तीनों व्यक्ति से जो है ना ये मोटिवेट होते थे। ओके, पंद्रह सवाल है, भारतीय संविधान के निर्माण में महत्वपूर्ण भूमिका किसकी रही? तो आपको पता है भारतीय संविधान का निर्माण में जो है ना बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर की बहुत ही महत्वपूर्ण भूमिका रही, इसीलिए बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को भारतीय समाज, भारतीय संविधान का निर्माता के रूप में जाना जाता है, ठीक है ना, भारतीय समाज के निर्माता के रूप में जाना जाता है बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर को, ठीक है ना। तो ऑप्शन हमारा क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। आगे सवाल देखिए, बहुत अच्छा सवाल है कि किन रचनाओं में से डॉक्टर अंबेडकर की, इनमें से यानी कि नीचे में चार रचना जो है दिया हुआ ना, इनमें से कौन सी रचना जो है भीमराव अंबेडकर की है? तो देखिए द कास्ट इन इंडिया ये भी भीमराव अंबेडकर की किताब है, हु आर शूद्राज ये भी उन्हीं की किताब है, द अनटचेबल्स या हु आर द ये भी उन्हीं की किताब है, और अभी दो तीन ऊपर में मैंने बताया था। और सबसे फेमस किताब क्या है, एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, उसी से ये चैप्टर जो है संकलित है, लिया गया है, ठीक है ना, समझ में आ जाएगा, एकदम क्लियर है। चलो आगे बढ़ते हैं, अंबेडकर के भाषण एनिहिलेशन ऑफ कास्ट को किसने हिंदी में रूपांतरण किया था? दैट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है कि एनिहिलेशन ऑफ कास्ट जो किताब है उससे जो है shram vibhajan जाति प्रथा निकाल करके आपकी किताब में छापा है, तो हिंदी में जो हम लोग पढ़ रहे हैं ना उसको रूपांतरण किसने किया, ट्रांसलेट किसने किया? भाई साहब ऑप्शन ए हो जाएगा ललई सिंह यादव, ठीक है ना, ललई सिंह यादव। चलिए अठारहवां सवाल है, the caste in India their mechanism किसकी रचना है? तो अभी आपने पढ़ा है ना the caste in India their mechanism, who are Shudras, है ना, हु आर शूद्राज और एनिहिलेशन ऑफ कास्ट, ये सभी किताबें जो है भीमराव अंबेडकर की है। तो हमारा ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं सवाल क्या बोलता है, आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा क्या है। देखिए आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा क्या है, लाभदायक है या हानिकारक है या अनुकूल है। तो ये आपको किताब एक बार तो किताब पढ़ने की जरूरत है आपको बहुत अच्छे तरीके से। तो बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर बोलते हैं कि आर्थिक पहलू से भी जाति प्रथा क्या है, हानिकारक है। यानी कि मैंने आपको बताया था कि अगर आ, कोई आदमी ना जाति प्रथा कोई कर रहा कि हमको चमार है तो चमारे वाला काम करना है। सपोज that कोई लोहार है तो लोहार वाला ही काम करेगा। अब पता चला कि लोहा का टाइम खत्म हो गया या लोहा की कमी हो गई, तो वो आदमी बेचारा क्या करे, कुछ नहीं कर पाएगा, है ना। कोई कोई ब्राह्मण है तो ब्राह्मण का काम कर रहा, पंडित का काम कर रहा, लेकिन कभी कभी उसको मंदा भी तो हो सकता है ना, तो आर्थिक प्रॉब्लम आ सकता है, ठीक है ना। कहने का मतलब ये हो रहा। आगे है कि पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण करते कौन? पेशे का दोषपूर्ण मतलब काम का दोषपूर्ण, पेशे का दोषपूर्ण का मतलब हुआ काम जो हम कर रहे हैं उसमें दोषपूर्ण हो जाएगा, तो वो निर्धारण कौन करता है? shram vibhajan निर्धारण करेगा या जाति प्रथा करेगा? भाई साहब जाति प्रथा, जाति प्रथा जो है पेशे का दोष पूर्ण पूर्व निर्धारण करता है, दोष पूर्व, हाँ दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण करता है, यानी कि आ, दोष, जैसे कि मेरा मन नहीं कर रहा ब्राह्मण, जैसे मान लो कोई ब्राह्मण है, उसको मन नहीं कर रहा, उसको मन करता है हम सिंगर बने, लेकिन उसका जाति में बंधा हुआ तो उसको पंडित ही बनना पड़ेगा। कोई चमार है तो उसको चाहता है कि हम डांसर बने, लेकिन जाति प्रथा भी कभी ऐसा होता है कि वो चमार ही बनेगा, चमार के बेटा चमार ही बनता है। तो ये पेशे का दोषपूर्ण पूर्व निर्धारण करती है, ठीक है, जाति प्रथा की वजह से। इक्कीसवां सवाल है, जाति प्रथा भारत में बेरोजगारी का एक कौन से कारण बनी हुई? प्रत्यक्ष और प्रमुख, बिल्कुल प्रत्यक्ष और प्रमुख दोनों कारण बनी हुई, ठीक है ना। जाति प्रथा जो है भारत में जो है प्रत्यक्ष और प्रमुख कारण बनी हुई है भारत में बेरोजगारी का। ओके, ऑप्शन सी। आगे बोलता क्या मूक नायक क्या है? बहुत अच्छा सवाल है कि मूक नायक क्या है। देखिए पढ़िए ध्यान से, मूक नायक क्या है जी? तो देखिए एक अखबार है या पत्रिका है या पुस्तक है या कहानी संग्रह है। बताओ मूक नायक क्या है? तो मूक नायक जो एक पत्रिका है, पत्रिका बोलते हैं प्यारे मैगजीन को बोलते हैं ना, मैगजीन को पत्रिका कहा जाता है। आगे बोलते हैं डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की मृत्यु कहाँ हुई थी? बहुत अच्छा सवाल है और ये सवाल आपको पता होना चाहिए कि इसका आंसर क्या होगा। ओके, तो डॉक्टर भीमराव साहेब अंबेडकर की मृत्यु कहाँ हुई थी? दिल्ली में, मध्य प्रदेश में, वाराणसी में, बिहार में। तो एमपी में तो उनकी पैदाइश हुई थी ना, है ना। तो बताओ कहाँ हुई थी? बहुत अच्छा सवाल है यार, दिल्ली में हुई थी उनकी, उनकी मृत्यु जो है कहाँ हुई थी? दिल्ली में हुई थी। चलो आगे देखो सवाल, भीमराव अंबेडकर की मृत्यु कब हुई? ये भी सवाल मैंने दे दिया है कि भीमराव साहेब अंबेडकर की जो है मृत्यु हुई थी वो हुई थी उन्नीस सौ छप्पन में या संतावन में या उन्नीस सौ अंठावन में या उन्नीस सौ उनसठ में। तो उनकी मृत्यु हुई थी उन्नीस सौ छप्पन में दिल्ली में। उन्नीस सौ छप्पन में दिल्ली में भीमराव साहेब अंबेडकर की मृत्यु हुई थी। ओके, पच्चीसवां सवाल बोलता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कब हुआ था? बहुत अच्छा सवाल, कब जन्म हुआ था? ये जन्म वाला सवाल एकदम छाप लेना दिमाग में, सवाल में बहुत बार पूछा है प्यारे, बहुत बार पूछा है, ठीक है ना। चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में, चौदह अप्रैल अठारह सौ इक्यानवे में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म हुआ था। ओके, चलिए देखिए सवाल छब्बीस वाला बोलता है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का जन्म कहाँ हुआ था, ठीक है ना। तो ये कहाँ वाला भी याद रखना है, यानी कि महू मध्य प्रदेश में, महू मध्य प्रदेश में डॉक्टर भीमराव साहेब अंबेडकर का जन्म हुआ था उन अठारह सौ इक्यानवे में और उन्नीस सौ में दिल्ली में उनकी मृत्यु हो गई थी, है ना। ये सब पॉइंट याद रखेंगे आप। चलो आगे सवाल बोलता है क्या कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया था? भीमराव अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया था? बहुत ही अच्छा सवाल है कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर ने किस पत्रिका का संपादन किया था। तो देखिए बहिष्कृत भारत ये जो पत्रिका था, ठीक है ना, इसका संपादन मतलब समझ रहे प्रकाशित किया था, इसका संपादन किया था, प्रोड्यू क्या प्रोडक्शन समझ रहे या प्रोडक्ट प्रोड्यूसर किया था, यानी पर, प्रकाशित किया था, ठीक है ना, पब्लिक पब्लिक किया था या पब्लिश किया था बोल सकते हैं इसको। तो भीमराव अंबेडकर ने किस पत्र का संपादन मतलब समझ लिखा था, ऐसे ही बोल सकते हैं, संपादन मतलब उन्हीं के द्वारा लिखा गया है ना। तो बहिष्कृत भारत जो है एक पत्रिका था जो कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के द्वारा जो है संपादन किया गया था। अट्ठाईसवां सवाल है, भारतीय संविधान निर्माता के रूप में हम किस किन्हें मानते हैं? तो आपको पता है भीमराव अंबेडकर को भारतीय संविधान निर्माता के रूप में हम जानते हैं जी, है ना, भीमराव अंबेडकर को। चलिए आगे बढ़ते हैं, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का वाङ्मय में हिंदी के कितने खंडों में प्रकाशित हो चुकी है? ठीक है ना, डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का वाङ्मय था और हिंदी में कितने खंडों में प्रकाशित हो चुके हैं? तो इसका आंसर क्या होगा? 21 खंड में, 21 खंडों में डॉक्टर भीमराव अंबेडकर का वाङ्मय जो है प्रकाशित हुई है। ओके, चलिए तीसरा सवाल देखिए, आधुनिक सभ्य समाज कार्यकुशलता के लिए किसे आवश्यक मानता है? आधुनिक सभ्य समाज, अब तो याद हो जाएगा ना, सभ्य समाज कार्य कुशलता के लिए किसको मानता है? shram vibhajan, यानी कि काम का बंटवारा होना जरूरी है। सभ्य समाज बोलता है कि जो है ना काम का बंटवारा होना जरूरी है भाई साहब, जो आदमी जितना पावर है, जितने पावर उतने उसी के हिसाब से काम करेगा, ये सभ्य समाज मानता है, ठीक है ना, आधुनिक आजकल के जमाने में। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पिता का क्या नाम था? बहुत अच्छा सवाल है। डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के पिता का नाम क्या था प्यारे? तो इनका नाम था रामजी मालूजी सकपाल। तो यहाँ पे रामजी सकपाल दे दिया था। तो आगे है, जाति प्रथा shram vibhajan के साथ साथ किसका रूप लिए हुए? बताओ, जाति प्रथा shram vibhajan के साथ साथ किसका रूप लिए हुए है, किसका रूप धारण किए हुए है? तो जाति प्रथा, जाति प्रथा है तो shram vibhajan हो रहा, उसके साथ श्रमिक विभाजन भी हो रहा है ना, मतलब एक काम का बंटवारा हो रहा है, उसको काम करने वाला ही बंटवारा हो जा रहा, मतलब जो आदमी जो करेगा बस वही करेगा, दूसरा उस काम को नहीं करेगा, श्रमिकों का भी बंटवारा हो जा रहा। अब मैं आपको देता हूँ होमवर्क, और इस होमवर्क का आंसर आपको नीचे कमेंट करना है, ठीक है। ये होमवर्क रहा, ये होमवर्क का आंसर नीचे कमेंट करना है। और आपको मैं एक बहुत अच्छी बात बता दूं कि आप जो है ना, अगर आप गूगल चलाते हो ना, तो गूगल पे अपना चैनल का नाम लिखेंगे A A online solution official dot com, देखो ये वाला आ जाएगा। और इसको लिखने के बाद आप यहाँ पे जाके टेस्ट दे सकते हो, जैसे खुलेगा आप जाके यहाँ पे टेस्ट दे सकते हो, यहाँ पे जाके पढ़ सकते हो। इसको नीचे जाना और देखो यहाँ पे नॉन हिंदी गौधूली हिंदी दिख रहा है, यहाँ पे लेसन वाइज आपको यहाँ पे मिल जाएगा सारा। आप यहाँ पे जाके इसका प्रैक्टिस कर सकते हो, टेस्ट दे सकते हो। ऐसे मैं भी इसका टेस्ट लूँगा और यहाँ से भी ऑनलाइन टेस्ट जा करके दे सकते हो, ठीक है ना। तो इसके लिए आप कर सकते हो। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो यहाँ पे आपको नंबर दिख रहा है, नंबर पर जाओ, मुझसे कॉन्टेक्ट करो, मैं आपको बता दूंगा। ओके, तो वीडियो अच्छी लगी तो नीचे कमेंट करना और वीडियो लाइक जरूर करना, अपना होमवर्क का आंसर जरूर देना प्यारे, और हाँ सब्सक्राइब तो जरूर करना, अपने दोस्तों को शेयर करना ताकि उसको भी इसका फायदा हो पाए। तो लास्ट करते हैं वीडियो को, ओके बाय।